गुद मारिंग स्टूडेंट आज हम अपने स्टडी में लेसंस सेकेंड के इंपॉर्टन एक्स्टरक्ट को समझेंगे जो आप उसे पूछे जाते हैं तो चैप्टर के बीच में से एक पार्ट जो सा ले लिया जाता है उसका और उसी के अकॉर्डिंग क्वेशन अंसर रहते हैं और वो आपसे एक्जाम पेपर में या टेस्ट में पूछे जाते हैं हमारा जो पेरिग्राफ है वो फर्स्ट पेरिग्राफ है जिसको में रीट कर रही हूं और आप समझें बग्वा में लिए गवाप टुप गवाप में टुप बग्वाप डवाप टुप टू लाइट लाइट ओर लिए एन इन पूज जिए कॉज पर सेट रूई बग्वाज पर टुफ लाइट प्राइट सी अवाप भी ऑटो ज का लेवाट अट्र व टूरींग पर्जी state her potential he began to buy turning two large drums and different notes and that said उन्होंने का suddenly I realized I could feel the higher drum from the waist up and the lower one from the waist down यह एक्स्ट्रेक्ट आपकी बुक के बीच में से आप बुक में लेसन टू में इसको टिक भी लगा सकते हैं और इसी के according question first A है Evelyn was not going to give up What was Evelyn not going to give up Evelyn किस चीज़ से give up नहीं करना चाती थी वो क्या चीज़ थी तो आप second question देखे When did Evelyn decided to play music Evelyn ने music play करना कब decide किया Question number C is that Why did Ron Forbes encourage her Ron Forbes जो थे उन्होंने उसे क्यों encourage किया था यानि आगे बढ़ने के लिए प्रेरित क्यों किया था D. What did Ron Forbes tell Evelyn Ron Forbes ने Evelyn से क्या कहा C. Find out the word from the extract which means find Find का meaning extract में क्या दिया है तो ये जो पांचों question आपको दिये हैं वो question इस paragraph से ही related है और answer आपको इनी paragraphs में मिलेंगे अब मैं इनके answer बता रही हूँ पर आप खुद भी इन answers को ढूनने की practice करेंगे ये for example आपको समझाने के लिए है और आप इसको अपनी book में भी tick करके रखेंगे तो आप इनके answer चेक कीजिए अब अपने First A number का question जो था उसका answer is Evelyn was not going to give up her interest too late our normal life Evelyn जो है अपनी normal life को जीना नहीं चोड़ना चाती थी उससे give up नहीं करना चाती थी Next question जो आप से पूचा गया था When did Evelyn decided to play music? Evelyn ने music को play करना continuously जारी रखना कब decide किया था तो पहरा में आप देखेंगे Evelyn decided to play music after noticing a girl playing a xylophone जब उसने एक लड़की को जाइलो फॉन बजाते हुए देखा था तब उसने अपने music को जारी रखने का यानी starting रखने का decision लिया था See questions में आप से पूचा था कि उन्हों Ron Forbes ने encourage क्यों किया था तो Ron Forbes encouraged because he late spotted her potential क्योंकि वो उसके potential को पहचान चुके थे Next, D Ron Forbes ने क्या कहा था तो Ron Forbes ने उससे कहा था Don't listen through your ears Try to sense it some other way आप अपने कानों से मस सुनो अधर वे से सुनने और समझने की कोशिस करो Now last answer आप देखेंगे Last आप से पूचा है find का meaning तो find का meaning होगा spot E number का जो आपका question था आप इन passages को ध्यान से पढ़ेंगे और अपनी book में टिक करेंगे इसके साथ ही अधर जरूरी नहीं कि आपसे यही passages पूचे जाएं या यही extract पूचे जाएं आपकी chapter से related दूसरे भी extract पूचे जा सकते हैं Now thank you students